नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपके अपने Life Designer Acharaya Jeetu Singh। श्रावण संक्रांति, श्रावण महीने की संक्रांति यानी सूर्य जब कर्क राशि में प्रवेश करता है तो उसी दिन संक्रांति मनाई जाती है, जो कि 16 जुलाई को है। 16 जुलाई के आसपास ही सूर्य कर्क राशि में प्रवेश करता है, जिसे ही हम संक्रांति कहते हैं। हिंदू कैलेंडर की जब हम बात करते हैं तो हिंदू कैलेंडर के हिसाब से 6 महीने के उत्तरायण काल का ये अंत होता है, यानी ये आखिरी पड़ाव होता है जब सूर्य संक्रांति आती है, यानी कर्क संक्रांति जिसे हम कहते हैं वो आती है। और इसी के साथ जब हम कहते हैं कि जब एक तरफ उत्तरायण का अंत है तो वहीं दूसरी तरफ दक्षिणायन का शुरुआत है, जो कि मकर राशि में जब सूर्य प्रवेश करते हैं, मकर संक्रांति आती है, तो वहां जाकर के समाप्ति होती है उसकी। ये बात तो आप समझ गए, लेकिन आपको एक बड़ी खास चीज बताने वाली हूँ। संक्रांति के दिन कहते हैं कि जो व्यक्ति नहीं नहाता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा आप, कि जो व्यक्ति संक्रांति के दिन नहीं नहाता है वो पूरा साल बीमार रहता है, ज्यादातर बीमार रहता है। कभी एक बीमारी, कभी दूसरी बीमारी, चाहे वो छोटी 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 कई बार बड़ा रूप ले लेती है, लेकिन बीमार रहता है व्यक्ति, दरिद्रता भोगता है व्यक्ति, परेशान रहता है व्यक्ति। और सूर्य संक्रांति खास करके जब जब हो तो हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि सूर्योदय के आसपास स्नान करना चाहिए। यानी 12 बजे उठ करके आपने स्नान कर लिया कि मैडम ने बोला है संक्रांति पे स्नान तो करना ही करना है। बहुत सारे लोग हैं जो स्नान नहीं करते हैं, बहुत गलत करते हैं आप। देह शुद्धि बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर हम ध्यान, जैसे मन की शुद्धि ध्यान और ज्ञान से होती है, सेम ऐसे देह की शुद्धि भी आपके लिए बहुत ज़रूरी होती है, जो कि स्नान से ही होती है। तो आपको अगर ठीक रहना है, तंदुरुस्त रहना है, स्वस्थ रहना है, तो संक्रांति, एकादशी, अमावस्या, इन पे तो स्नान जरूर किया करो और पूरा पूरा साल स्नान किया करो। ये मत सोचो कि आपने बोला मैम ने 3 दिन तो ये कर लें बाकी छोड़ दें। पूरा हर दिन स्नान। आत्मा की शुद्धि तब होती है जब आप पहले देह की शुद्धि करते हैं, और देह की शुद्धि के बाद ही रास्ता निकलता है आत्मा की शुद्धि का। चलिए, इसके ऊपर भी कभी मैं वीडियो बना करके डालूंगी। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ज़िंदगी में इग्नोर करते जा रहे हैं, पीछे रखते जा रहे हैं, जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशानियों की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। संक्रांति की जब हम बात करें तो गंगा स्नान का खास महत्व होता है। संक्रांतियों पे खास करके गंगा स्नान किए जाते हैं, पवित्र पवित्र तीर्थ स्थलों पर जाकर के स्नान किए जाते हैं। लेकिन इनकेस अगर आप नहीं भी जा पाते हैं, मान लीजिए कि आप नहीं जा पा रहे हैं, तीर्थ स्थलों पर नहीं जा पा रहे हैं, तो क्या करेंगे? गंगा जल डाल करके घर के अंदर ही तो आप ये स्नान कर सकते हैं।
मात्र एक बूंद पूरे जल को पवित्र कर देती है। गंगा जल की शुद्धि की तो बात ही अलग है। एक बूंद जल आपके पूरे बाल्टी भरे हुए जल को, यहाँ के कहीं खूब बड़े बड़े टैंक्स में आप दो बूंद जल डाल दीजिए तो आपके पूरे टैंक शुद्ध हो जाएंगे। तो आप घर के अंदर ही चाहें तो स्नान कर सकते हैं। ब्रह्मलोक के रास्ते खुलते हैं जब हम गंगा जल से स्नान करते हैं और ख़ास करके एकादशी पे स्नान करते हैं, पूर्णिमा पे स्नान करते हैं, संक्रांतियों पे स्नान करते हैं। तो ध्यान रखना है अपने, पहली महत्वता यही है कि स्नान ज़रूर करना है, क्योंकि देवी पुराण में भी कहा गया है कि जो इस दिन स्नान करते हैं, इस पावन दिन स्नान करते हैं, उन्हें सात जन्मों के कष्ट उनके उतर जाते हैं। तो सोचिए ये एक दिन का स्नान जो होता है ये कितना खास होता है। मौके में चौका नहीं मारते हैं ना, इसलिए कष्टों में घिरे रहते हैं हम लोग। एक साधारण लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो एक बड़ी साधारण लैंग्वेज है, तो मौके पे चौका मार देना चाहिए। तो यही ऐसे समय होते हैं, ये बड़े पावन पवित्र समय होते हैं जहां हमें यूटिलाइजेशन, क्योंकि देखिए कहने को ये बड़ी चीज़ें हैं, सबको पता है, आम पता होती है हर किसी को, फिर करते क्यों नहीं है ऐसी चीज़ें, क्यों उस चीज़ को रिकॉल करना पड़ता है, क्यों चीज़ को बताना पड़ता है। अगर आप स्वयं इन चीज़ों की तरफ ध्यान देना शुरू कर दें तो आपके जीवन से कष्ट भी दूर होंगे, दरिद्रता दूर होगी, रोग दूर होंगे। तो सोचिए आपका जीवन कितना सुखमय हो सकता है। अब हम बात करते हैं कि संक्रांति की जो बात करते हैं हम लोग खास करके, तो सूर्यदेव सूर्यदेव प्रकृति के कारक भी कहे जाते हैं। यानी सूर्य आते ही ये पेड़ पौधे ये सब में जान आ जाती है, प्रकृति को एक खुशनुमा बना देते हैं। तो प्रकृति का अगर संरक्षण का अगर ध्यान रखने की बात आती है तो सूर्य के पास सबसे पहले इसकी भूमिका जाती है। तो हमें सूर्य आराधना जरूर करनी चाहिए। सूर्य संक्रांति पर हमें कुछ खास दान महत्व ये सब चीज़ें उनकी तरफ आपका रुझान ज़रूर होना चाहिए। अब कर्क संक्रांति की बात जब करते हैं, कर्क संक्रांति आने पर थोड़ा सा मौसम में भी बदलाव आने लगता है, चीज़ें बदलने लगती है। गर्म मौसम एकदम थोड़ा थोड़ा शांत होने लगता है, बारिश का मौसम होने लगता है, थोड़े से बादल होने लगते हैं। लेकिन एक तरफ अगर हम कहते हैं कि ये चीज़ें होने लगती हैं, दूसरी तरफ हमारी बीमारियां भी बढ़ने लगती हैं। तो आपको थोड़ा सा अपना ध्यान रखना है, क्योंकि जहाँ पूरी तरह से किरणें अगर नहीं आती हैं, धरती नहीं, पर नहीं पड़ती हैं, तो वहाँ कीटाणु जो होते हैं वो ज़्यादा बढ़ने लगते हैं। तो ऐसे में हमारी बीमारियों के कारक जो हैं, तो गंदगी नहीं रखनी है, शुद्धता रखनी है। ये सबसे बड़े बीमारी का कारक यही होता है कि हम शुद्धता नहीं रखते हैं। जैसे मैंने कहा कि नहाना, स्नान, ये बहुत उत्तम माना जाता है।
संक्रांति जब भी आए आपको गुड़ का दान जरूर करना चाहिए, सूर्य को जरूर अर्घ देना चाहिए हर संक्रांति पे, और खास करके गुड़ को बांटना चाहिए। गुड़ का दान करने के साथ साथ गुड़ का मिष्ठान के रूप में भी बांटना चाहिए। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा फल मिलते हैं। जो ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्हें धन की ज़रूरत है उनके धन से सहयोग करना चाहिए, जिन्हें अन्न की ज़रूरत है उन्हें अन्न से सहयोग करना चाहिए। वस्त्र दान बहुत उत्तम माना जाता है, ऐसे में वस्त्र दान भी कर सकते हैं आप। अनाज का दान तो खैर सबसे ज़्यादा उत्तम माना जाता है, जितनी आपकी यथाशक्ति होती है उतना आप दान कर सकते हैं। और लेकिन दान की जब बात आती है, परिभाषा आती है, तो दान हमेशा स्वच्छता से करना। कई बार हम लोग ऐसे करते हैं, खुद नहाए नहीं होते तो दान करने चले जाते हैं। दान का बड़ा पुण्य कर्मों के साथ खास संबंध होता है। तो आपको ये भी चीज़ ध्यान रखनी है कि जब आप दान करने जाएं तो आपने खुद को पहले स्नान ज़रूर किया हो। तो देखा आपने, ये संक्रांति आपको कितना फल दे सकती है, ये संक्रांति आपके जीवन में कितने बदलाव कर सकती है। ये संक्रांति ऐसी है जब कहा जाता है कि समय का बदलाव भी होता है और आपके लिए आपकी एनर्जीज का बदलाव भी होता है। ये संक्रांति आपकी रोग दूर कर सकती है, ये संक्रांति आपकी मानसिक स्थिति यानी कष्ट दूर कर सकती है, क्योंकि कर्क राशि यानी चंद्रमा की राशि में सूर्य का प्रवेश होना आपके जीवन में कुछ नए चेंजेस लाता है। और दक्षिणायन और उत्तरायण का खास करके इसमें संबंध होता है, क्योंकि दक्षिणायन की शुरुआत होती है, दक्षिणायन का अंत जो होता है मकर संक्रांति पे जाकर के होता है, लेकिन यहाँ से इसकी शुरुआत हो जाती है। तो आपके जीवन का बदलाव के संकेत होते हैं ये, जितने मौसम के बदलाव, जितने ग्रहों के नक्षत्रों के बदलाव होते हैं, ये हमारे जीवन के कुछ चेंजेस के संकेत होते हैं। तो हमें इन चीज़ों की तरफ ज़रूर जाना चाहिए, खूब दान करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए, पूजा पाठ करनी चाहिए, मेडिटेशन करनी चाहिए और अच्छे कर्म तो हमें ज़रूर करने ही चाहिए। वैसे भी ये सावन का जो महीना होता है ये बड़ा ही पावन महीना होता है, बहुत ही उत्तम महीना होता है। एक तरफ भगवान विष्णु सोने चले जाते हैं, दूसरी तरफ भगवान भोलेनाथ धरती पर विराजमान होते हैं। तो जब ये महीना आने ही वाला होता है तभी से ही आपकी ज़िंदगी के अंदर कुछ बदलाव होना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसे में आपने एक ध्यान रखना है, जब भी ऐसे कुछ खास दिन आते हैं जैसे एकादशी है और ये 16 जुलाई का जो संक्रांति है, कर्क संक्रांति है, ये बड़ी उत्तम संक्रांति है। तो इसके उपाय आप ज़रूर कीजिएगा, अपनी ज़िंदगी में खूब सारा बदलाव लेकर के।
अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, बहुत सारे लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा। जो नंबर्स दिए हैं इन नंबर्स पर कॉल करते हैं तो ये मेरे ऑफिस का नंबर है। यहाँ आप अपॉइंटमेंट, अपनी निजी अपॉइंटमेंट यानी पर्सनल अपॉइंटमेंट अपनी बुक कर सकते हैं अपने पर्सनली कुंडली दिखाने के लिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।